Hello everyone, मैं आशा करती हूँ, आप सभी ठीक होंगे, मैं काजिल धामी, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपने चैनल People Teacher में कल UTAC के परिक्षा हो गई है, आज के इस वीडियो में हम लोग UTAC paper 1 के CDP के questions का analysis करेंगे अगर आप चाहें तो अपने answers match कर सकते हैं यह जो paper set मैंने ले रखा है, यह paper set A है, आप चाहें तो अपने सेट के साथ match कर सकते हैं questions आगे पीछे आपको मिलेंगे, पर सारी questions आपको मिल जाएंगे पहला प्रशन हम लोगों से पूछा गया था कि कौनसी ऐसी theory है जिसके अंदर cognitive deployment यानि की संग्यानात्मक विकास के चार अलग-लग अवस्थाएं दे रखी हैं और हमें यह पे चार अलग-लग option दे रखे थे, पहला था जीन प्याजे की theory अगला था ली बाइगोट्सके की theory, या फिर कोलबर्ग की theory, या फिर बेंडियूरा की theory तो देखिए इस question का जो correct answer है, वो है जीन प्याजे का संग्यानात्मक विकास जिसके अंदर हमें चार अलग-लग चरण बताये गएं इसके अलावा ली बाइगोट्सके ने हमें zone of proximal deployment का concept दिया था तो यह option यहापे है नि, इसके अलावा कोलबर्ग की theory देखिए तो कोलबर्ग की theory में तीन अलग-लग stages हैं, तीन अलग-लग अवस्था हैं तो यह option भी हापे answer होगा नी और bendura ने हमें social learning theory दी थी तो देखिए यह भी हापे option नहीं होगा, इस question का यह जो option है, यह correct answer है अब चलिए अगली question को जड़ा discuss करें यह अगले question में हमसे पूछा गया था कि इन में से कौनसी गतिविधी स्थाइक बुद्धी से समन्दित है spectral intelligence से associate करतीवी activity आप से पूछी गई थी इस question का भी जो option है, यह correct answer है जब हम किसी जतिल उपकरन को यानके complex appliances को इकटा करतें, assemble करतें यह spectral intelligence के activity मानी जाती इस question का B जो option है, यह correct answer है अब चलिए अगले question को जड़ा discuss करें यहाँ पर हमसे पूछ रखा है कि मन्द बुद्धी बाल को ही तू, कौन सी अभी प्रेना प्रवर्ती अधिक उप्योगी होगी यानकि जो slow learner है उनके लिए motivational technique इन में से कौन सा ज्यादा useful होगा तो देखिए, option के अनुसार अगर हम जाएं तब पहला जो option है, इस question का correct answer होगा हमें क्या करना चाहिए, उन्हें पुरुसकार और प्रसंसा करनी चाहिए यानकि उन्हें award देने चाहिए और appreciation करना चाहिए इसके अलावा जो बाकी option हमें दे रखें यह यहाँ पर negative sense हमें दे रहें इस question का A जो option है, यह correct answer है अब चलिए अगले question को ज़रा discuss करें अगले question में हमसे पूछा गया था कि इन में से कौन से character, कौन से विशेशता जो है, यह gifted children के नहीं होगी जो vicious बालक होते हैं, इन में से कौन से विशेशता इनकी नहीं होगी इस question का जो correct answer है, यह होगा C option वे स्वेम को समान उपलबदी के मानकों के उपर नहीं देखते इसके अलावा जो बाकी हमें character यहाँ पर दे रखें यह सारी के सारी यहाँ पर gifted children के character होते हैं इस question का C जो option है, यह correct answer है अब चलिए अगले प्रशन को जड़ाद discuss करें अगला प्रशन हमारे सामने, यहाँ पर हम से पूछा गया है कि निमलिखित में से कौन सा सिक्षन सैलियों की विशेशता नहीं है इस question का जो correct answer है, वो है आपका C option इस question का C जो option है, यह correct answer है हमें उस option को टिक करना था, जो कि not वाला option था अब चलिए अगले question को जड़ाद discuss करें अगले प्रशन में हम से पूछा गया है निमलिखित में से कौन सा कथन सिक्षन की प्रकृति की सटीक व्याख्या नहीं करता which of the following statement does not define the nature of teaching exactly तो देखिए, यहाँ पर अगर आप देखें, मैंने आप लोगों के साथ negative tag word discuss के थे, और मैंने का था कि ऐसे option जिन में हमें only मिल जाए यान कि केवल मिल जाए, वो यहाँ पर negative sense हमें देते हैं और यहाँ पर हम सब पूछ रखा है कि teaching को इन में से कौन सा यहाँ पर exactly define नहीं करता जो teaching होती है, वो आपका interaction करती है, यान की अंतर क्रिया करती है, यह बिलकुर सही है यहाँ पर अगले option में बो रखा है, teaching जो है, एक तरीके से art और science दोनों है, यह भी यहाँ पर correct है अगला है, teaching जो है, development process है, यह भी यहाँ पर सही है इस question का D, जो option है, यह correct answer होगा अब चलिए, अगले question को ज़रा discuss करें, यहाँ पर हमसे पूछ रखा है which of the following statement clearly define learning होता है, यह process और product दोनों ही होता है learning जो है continuous process है, यानके एक सतक प्रक्रिया है, यह भी हाँ पर बिल्कुछ सही है आगे हाँ पर C option बो रखा है, learning से हमारे behavior में change आता है हमारे वेभार में परिवर्तन की एक प्रक्रिया है, यह भी हाँ पर सही है इस question का D जो option है, यह correct answer होगा, यानकी उप्युक्त सभी अब चलिए, अगले question को जरा discuss करें, यहाँ पर हमसे पूशा गया है कि निमलिकेट में से कौन सी section विधी नहीं है which of the following is not a teaching method इस question का B जो option है, यह correct answer होगा, यानकी जो interview method है, यहाँ पर teaching method में माना जाता यह assessment technique है, अब चलिए, अगले question को जरा discuss करें अगला question हमारे सामने, यहाँ पर हमसे पूशा गया था कि जो section के सूत्र है, जो exams of teaching है यह इन में से कौन से option आपके correct है तो देखिए, यहाँ पर पहला है known से unknown, यह exam माना जाता है अगला है concrete to abstract, यह भी बिल्कुल सही है अगला है easy to difficult, यह भी यहाँ पर सही होगा अगला है whole to part, यानकी पूर्ण से अंच तक हमें जाना तो देखिए, यहाँ पर चारों ही यहाँ पर सही होने के वज़े से इस question का D जो option है, यह correct answer होगा यानकी उप्योक्त सभी all of the above अब चलिए, अगली question को जड़ा discuss करें यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि निमलेखित में से कौन सा कारक व्यक्तित को प्रभावित करता है which of the following factors affect personality तो देखिए, personality को हमारी heredity यानकी अनुवांशिक कारक अफेक्ट करते हैं इसका लावा psychological determined यह भी यहाँ पर सही होगा यानकी मनुविज्यानिक कारक और साथ यह साथ प्रियावरेनिक कारक यह जो environmental factor है यह भी आपर ही सही है इस question का जो correct answer होगा वो होगा B option यानकी statement 1, 2 और 3 जो है यह हमारी personality को affect करती इस question का B जो option है यह correct answer है अब चलिए अगले question को जड़ाई discuss करें यहाँ पर हमसे पूछा गया है क्योंकि इस question का जो correct answer है वो होगा B option इसके मदद से वो बच्चों के हर तरीके के जो educational problem है उन्हें यहाँ पर successfully solve कर सकेगी यहाँ पर जो समस्त सैसिक समस्या है उनका समाधान सफलता पूरवक हो पायागा इस question का B जो option है यह correct answer है अब चलिए अगले question को जरा discuss करें यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि इन में से कौन सा कथन growth and deployment यानि कि हमारी वृद्धी और विकास के लिए कौन सा यहाँ पर समरिद बैठेगा तो देखे इस question में दो option में हाँ पर doubt बैठेंगे इस question का A option भी हो सकता है इस question का C option भी हो सकता है क्योंकि growth और deployment दोनों जो है यह natural process भी है और साथे साथ अगर growth सही से होते है तो deployment उसे follow करता है तो देखे इस question के answer में doubt है इसका A और C में से कोई एक answer होगा official answer की आने तक wait कीजिए अगर आप लोगों ने इन दोनों में से एक question का option टिक लगा रखा है तो आपके chances है कि इस question में आपको marks मिले अब चलिए अगले question को जरा है discuss करें अगले question में हमसे पूछा गया है यहाँ पर हमें heredity and environment यानिके जो हमारे अनुवान्शिक कारक है और जो परिवेश है उनसे समंदित कौन सा कथन है यह सही दे रखा है यह हमसे पूछ रखा है इस question का जो correct answer होगा वो होगा B option जो हमारी heredity होती है जो हमारे अनुवान्शिक कारक होते है और जो हमारा परिवेश यानिके वातवरन होता है इनका बराबर भागेदार होता है यह दोनों के दोनों बराबर योगदान देते है हमारी personality deployment पे इस question का B जो option है यह correct answer है अब चलिए अगले question को ज़राइ discuss करें यहाँ पर हमसे पूछ रखा है कि कौन से ऐसे psychologist थे कौन से ऐसे मनुविज्यानिक थे जिनोंने हमारे intellectual deployment को age से यहाँ पे connect किया इस question का जो correct answer है वो है आपे gene प्याजे gene प्याजे ने हमें संग्याना आत्मक फिकास के चरन दिये और हमें बताये कि इस age के बच्ची इतने cognitive deployment इनका हो जाएगा इस question का B जो option है यह correct answer है अब चलिए अगले question को जड़ा discuss करें यहाँ पर हमसे पूश रखा है कि बच्चों के जो आक्रमक वैवार होता है इन पर किनोंने यहाँ पर correction किया था किनोंने यहाँ पर observation की थी इस question का जो correct answer है वो है यहाँ पर bendura का जो experiment था जिसे हम bobo doll experiment के नाम जानते है जिसके अंदर यहाँ पर तीन अलग-लग cases लिए गए थे और बच्चे को अलग-लग behavior यहाँ पर दिखाया गया था इस तरीके से बच्चा social learning करता है यहाँ पर bendura का मानना था इस question का D जो option है यह correct answer होगा अब चलिए अगली प्रेशन को जड़ाई discuss करें काफी असान प्रेशन यह पूछा गया था यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि कोलबर्ग के जो moral deployment की थियोरी है कोलबर्ग की जो नैतिक विकास का सिधान्त है इन में से कौन सी अवस्था उससे समंधित नहीं है correct answer होगा अब चलिए अगली question को जड़ाई discuss करें यहाँ पर थोड़ा सा यह content घुमा दिया था बट पूछी काफी असान चीज़ है यहाँ पर बोल रखा है कि एक बच्चा है जो कि mathematical problem गनित्यक की समस्या को का समाधान कर रहा है और एक puzzle में आके वो अटक गया है और उसके बाद वो उसके बारे में सोचता है और सोचने के बाद यहाँ पर suddenly उसको solution उसके mind में आ जाता है जब हमारे mind में suddenly किसी चीज़ का solution आ जाए तो इसके लिए एक शब्द का प्रियोग किया जाता है जो कि है insight theory यह अलग से insight theory बनाई भी गई है यह है हमारी सूजग प्रकार अधिकम इस question का C जो option है यह correct answer होगा अब चलिए अगले question को जड़ा discuss करें अगले question में हम से पूछ रखा था कि बच्चों के अंदर जो अधिकम शालियां पाई जाती है जो learning style पाई जाती है हम किस तरीके से thinking रखते हैं किस तरीके से चिंतन करते हैं इस question का B जो option है यह correct answer होगा अब चलिए अगले question को जड़ा discuss करें काफी असान question यहाँ पे पूछा गया था यहाँ पे पूछ रखा है जो हमारी मानसिक स्वस्ता होती है यानि कि जो हमारी good mental health होती है इसमें से कौन सा यहाँ पे character नहीं होगा कौन से इसकी योगिता नहीं होगी तो देखिए यहाँ पे balance life होना यह काफी अच्छा character माना जाता है तो देखिए यह option नहीं हो सकता अगला है कि हम लोग reality को accept करें यानि कि हमारे आसपास जो हो रहा है वास्तविकता को हम अपना है यह भी बिल्कुल सही है तो देखिए हमें not वाले option को tick करना है इसलिए यह वाले option तो हो नहीं सकते last option है कि हमें एक regular life जीने चाहिए यह भी बिल्कुल सही है और इस question का जो correct answer होगा वो होगा आपका C option जो सेखी बात ना यानि कि जब हम हवा में बाते करते हैं यह एक good mental health का character नहीं माना जाता Boston जो है इस question का correct answer होगा अब चलिए अगले question को जड़ा discuss करें अगले question में हमसे पूशा गया है यहाँ पे कि अगर हमी high order cognitive skill बच्चे में लाने यानि कि उत्स तरीय संग्यनात्म कोशल बच्चों में विक्सित करने तो हमें किस तरीके के अप्रोच यहाँ पे अपनानी होगी हमें यहाँ पे बच्चों में inquiry learning यहाँ पे करानी होगी यानि कि खोज अधिकम इस question का D जो option है यह correct answer होगा अब चलिए अगले question को जरा discuss करें यहाँ पर हमसे पूश रखा है कि अगर हमें बच्चों के अंदर problem solving approach को बढ़ावा देना है यानि कि बच्चा किसे समस्या का समाधान करने के लिए योग्य हो जाए इसको हमें portion करना है तो हमें क्या करना चाहिए तो देखिए यहाँ पर जो correct answer होगा हमें बच्चे को कुछ ऐसे समस्या देनी चाहिए जो कि real life situation पे आधारित हो इस question का B जो option है यह correct answer होगा अब चलिए अगले question को discuss करें अभी मैं आप लोगों के साथ वो सारे option नहीं discuss कर रही हूँ जो कि question का answer नहीं हो सकते अब देखिए यहाँ पर हम लोगों से इस question में भी हाँ पर doubt बैठेगा यहाँ पर हमें पूछ रखा है कि curriculum जो हमारे पाठ्थे करम होता है वे क्या होता है तो देखिए इस question का answer A भी हो सकता है इस question का answer C भी हो सकता है अगर हम परिभाशा के अनुसार जाएं तो इस question का answer C होना जीए कि एक तरीके से describe करता है prescribe करता है हमारे syllabus course को या फिर A भी हो सकता है कि एक तरीके से सारे experience है जो कि बच्चे को मिलते हैं जो वो school में gain करता है इस question का A और C option में यहाँ पर doubt है अब चलिए अगली question को जरा discuss करें यहाँ पर हमसे पूश रखा है N I V H यह किससे आपका related है यह हमारी visual handicap से related होता है यानके दृष्टी बांदिता से अब चलिए अगली question को जरा discuss करें यहाँ पर हमसे पूश अगया pre-langual deafness जो होती है यह क्या होती है यानके पूरो भाशाई बदिर्ता क्या होती है तो देखिए यहाँ पर pre-word लगा दिया गया है पूर्व तो देखिए जब हम भाशा सीखने से पहले भाशा अर्जन से पहले जब हमें किसी language में दिक्कत हो इस question का यह जो option है यह correct answer होगा यानकी भाशा अर्जन के पूर before acquisition of language अब चलिए अगले question को जरा discuss करें यहाँ पर हमसे पूश रखा है कि अगर हमारी कक्षा में कोई ऐसे बच्चे हैं जो कि hearing impaired प्रवन बादिता है तो हमें अपनी कक्षा कक्ष को किस तरीके से यहाँ पर arrange करना है किस तरीके से अकार देना है कि यहाँ पर हमें एक प्रभावशाली कक्षा बना सके तो देखें यहाँ पर हमें क्या करना है हमें यहाँ पर circular arrangement रखनी है इस question का correct answer है A option, अब चलिए अगले question को जरह discuss करें, यहाँ पर पूश रखा है, जो mentally retarded person होते हैं, मानसक मंद बालक होते हैं, उनमें अधिगम के लिए इनमें से कौन से विशेशता यानकि कौन से character नहीं होगा तो देखें, इस question का जो correct answer होगा वो चीजों को generalize नहीं कर पाएंगे चीजों का सामान्य करन नहीं कर पाएंगे, इस question का D जो option है, यह correct answer है, अब चलिए अगले question को जरह discuss करें यहाँ पर हमसे पूश रखा है, जो हम integrated education कराते हैं जो द्रिस्टी बादिता वाले बच्चों के both A and B, अब चलिए अगले question को जरह discuss करें यहाँ पर बोल रखा है, कि एक बच्चा है जो कि कई सारी story सुनता है कई सारी tale सुनता है तो उसके अंदर किस तरीके की ability आ जाएगी, किस तरीके की योगिता आ जाएगी वो अपने आपको किसी और के सामने यहाँ पर अभिविक्त कर पाएगा अपने आपको express कर पाएगा इस question का B, जो answer है यह correct answer होगा, अब चलिए अगले question को जरह discuss करें यहाँ पर पूछ रखा है, जो dysphrasia होता है, यह क्या है, तो देखिए यहाँ पर चार अलग-लग option दे रखे थे अगर आपको यह learning disorder नहीं भी पता था, तो भी आप correct answer लगा सकते थे, क्योंकि यह जो writing होता है, यह dysgraphia होता है, reading के लिए जो होता है यह dyslexia होता है, यह calculation के लिए होता है, यह dyscalculator होता है, इसके अलावा क्या बच गया हमारा जो language abnormality है इस हिसाब से यहाँ पे, भाषाई अश्रमता जो है इस question का correct answer होगा आज की इस वीडियो का last question जरा है discuss करते हैं, देखिए bossing जो है, एक और question में हमसे पूछा गया था, यहाँ पे भी हमसे पूछा गया है यह बोल रखा है कि, जो cognition होता है जो हमारा संग्यान होता है इसके अंदर कौन सा process, कौन सी प्रक्रिया को हम समिलित नहीं करेंगे तो देखिए, thinking, understanding, problem solving यह सब हमारा congregation यानके संग्यान पे समंदित होता है इस question का जो correct answer होगा, वो होगा सेखिबादना जो के हमें bossing C option में दे रखा है I hope आप लोगों ने अपने answer match कियो हो आज की इस वीडियो में इतना ही अब मैं आप से मिलूँगी अगली वीडियो में अगले topic के साथ बाई बाई, take care